मान लिजिए हां जी Mr. Ram Mr. Ram ने decide किया suppose करो इसके घर में बहुत सारा gold है पहले से ही सोने की बिस्किट चार पांच किलो सोना है इसके घर में और बेरोजगार है और ये सारा gold इसके माता पिता ने इसके नाम पे दिया था और इसकी बात करें मार्केट खरीदा कब गया था इसको एक चार दो हजार दो में और खरीदा गया था ये पचास लाग का पचास लाग नहीं मान लेते हैं पांच लाग पांच लाग का gold खरीदा गया था Mr. Ram काफी टाइम से काम नहीं कर रहा है इसने डिसाइड किया कि यार चलो हम अपना बिजनस स्टार्ट करते हैं अब जब बिजनस स्टार्ट करना है तो किसका करना है इसके पेरेंट्स भी मान लेते हैं गुल्ड स्मिस सुनार हुआ करते थे जुएलरी शॉप था इनके पेरेंट्स का इसने हाला कि बाद में बंद कर दिया बाद में बोला चलो री ओपन करते है अब इसने एक दुकान ओपन किया और इस दुकान कौन सा दुकान ओपन किया इसने कौन सा शोरूम ओपन किया कौन सा बिजनस जुएल्री का जोल्री शॉप इसने open कर लिया और इसने क्या करा भाईया जोल्री शॉप में क्या मिलेगा सोना चांदी के आपके जोल्री ही मिलेगे तो सर गोल्ड वगेरा लाने के लिए सोचा इसने के हम बाहर से लाएंगे तो investment लगीगा पहले हमें काम करते जो हमारे पास है पहले से, पहले इसी को इस्तमाल करते हैं, तो ये सारा उठा के अपने दुकान में लगा दिया, ठीक है ना, सारा उठा के इसने घर से कहां लगा दिया, दुकान में, और इसने बैपार पता किस दिन स्टार्ट किया ये वाला, बिजनस स्टार्ट किया 14-2018 मे अब इसके दुकान पर ग्रहां काए आते गए आते गए और इसने सारा गोल्ड बेच दिया और जिस दिन इसने ये दुकान करा था उस दिन इस सोने का रेट FMV सर उस दिन इसका रेट था 1CR का एक करोड रुपे का इसका रेट था जिस दिन इसने क्या करा दुकानदारी स्टार्ट किया था इसने और कस्टमर आये सभी कस्टमर को इसने पूरा का पूरा गोल्ड जो भी था इसका ये सारा गोल्ड कस्टमर को बेच दिया और सर जो बेचा ना इसने कब बेचा पता है 14-21-21 को बेच दिया और जिस दिन बेचा, उस दिन कस्टमर को कितने का बेचा सर कस्टमर को 2 करोड़ का बेचा अब यहाँ बात आती ही, capital gain सबसे पहले तो relation समझना होगा, कहाँ पे capital gain है, कहाँ पे नहीं है एक relation बनता है हमारा यहांसे लेके यहां तक यानि इस वेक्ती ने गोल्ड बेच दिया अपने दुकान को बेचा नहीं है बेसेकली अपने दुकान को दे दिया एक रिलेशन बनता इनके बीच में इनके बीच में जो रिलेशन है वो बिजनस का रिलेशन है और इनके बीच में business का relation नहीं है तो ऐसे situation को कहा जाता है कि आपने अपना personal assets या आपने कोई भी assets convert कर दिया business के stock में business के लिए क्या था gold? assets थोड़ी ना था क्योंकि उसका काम था gold बेचना तो उसके लिए क्या था वो? stock था उसके लिए क्या माना गया वो? stock माना गया पहले यहां तक देखिए clear है आपको ठीक है? अब बोला गया capital gain निगा लो फिर से ये special case पता है क्यों है? confusion इसमें थोड़ा अभी देखिए आपके भी confusion आएगा मन में capital gain sir capital gain में sales पहला क्या माने? एक करोड या दो करोड sales क्या माना जाएगा? हम निकाल रहे हैं CG तो बताइए sales consideration एक करोड या दो करोड जवाब दीजिए आप सभी भी जितने बच्चे हैं कमेंट में 1CR या 2CR कुछ बच्चे 2CR और 1CR तो सर जवाब है इसका पहला देखो confusion है न? बहुत बच्चों के मन में एक करोड भी चल रहा है किसी के मन में चल रहा है एक करोड? नहीं चल रहा? सभी बच्चे गलात है 1CR आएगा क्योंकि सर जो इसने 2 करोड का बेचा है वो तो बिजनस के परपस के बेचा है capital gain निकाल रहे हैं तो आपका personal assets कब बिग गया जिस दिन आपने अपने personal assets को दुकान में लाके रख दिया था तो आपके assets को customer ने खरीदा इस दुकान ने खरीद लिया separate legal entity पढ़ा है separate legal entity कि बिजनस अलग होता है honor अलग होता है तो इसलिए कितना लेंगे यहाँ पर एक करोड रुपे समझ में आई बात आपको अगला point सर 1CR का confusion खतम होते ही less cost of acquisition जैसे लेंगे एक और confusion स्टार्ट हो जाएगा 5 लाक रुपे तो लेंगे divided by 2002 का indexation क्या 100 बताइए 23 का indexation एक सो 105 अब यहाँ पर into में हम 2021 का indexation ले या फिर 18 का लेंगे जिस दिन समान विकेगा मैंने क्या पताए था नीचे जिस दिन खरीद है उपर जिस दिन विकाए बिल्कुल यहाँ बिजनस ने तो इसको बेच दिया तो हम तो इनके बीच का रिलेशन निकाल रहे ना कि इनके बीच का तो 2018-19 का indexation क्या बताइए 288 बताइए क्या आता है एक बार निकाल को वन डबल थ्री और भी कितने हो गए यह एक करोड से उपर चला गया नहीं तेरा लाग तो नहीं होगा ज्यादा होना चाहिए यह आ रहा है अरे नहीं यह गिन लो कितने तेरा लाग यह ना चलो सी आप निकाल दो capital gain हाँ ठीक है माइनस करिए capital gain यह रहा सर capital gain अब सवाल यह होता है के सर capital gain निकल तो गया सरकार को text देना है अब text किस दिन देंगे सरकार को text देने का भी time आ गया 2018 में सरकार को text दे दिया जाए या 2021 में दिया जाएगा सरकार को text कब दिया जाएगा 2021 के अंदर दिया जाएगा क्योंकि जब पैसा आएगा तभी तो दोगे यानि यह tax का payment होगा 2021 तो यहां पर computation 2021 के अंदर किया जाएगा भले ही आपका सारा काम 2018-19 के हिसाब से हो रहा हो लेकिन करेंगे कब अब सर इसका ऐसे सवाल जब भी आएगा न तो आपको business income भी निकालके दिखाना होगा examiner को और पूछेगा वह सर यहां business income क्या होगा अलग से अगर मैं simple सी बात करूं business income तो सर business income बहुत basic सी बात है आपका sales और minus में purchase sales 2CR purchase 1CR यानि 1CR का आपका net profit माना जाएगा बताईए कोई दिक्कत इसमें तो special case क्यों है यह क्योंकि यहां पर cost of acquisition लेने में या बहुत सारे आदार अभी इसमें बहुत सारे cases हैं अभी हमने सिर्फ 2 cases करें ऐसा भी हो सकता है कि government जवरदस्ती आपसे घर छीन ले पिछली बार भी हमने किया था ऐसा कुछ हां गोल्ड नहीं घर भी हो सकता है न तो घर जवरदस्ती अगर छीन लेता है government अभी करेंगे अगला वो थोड़ा बड़ा section है पहले इससे चोटे-चोटे कर लेंगे पहले यहां तक बताईए सर 2021 क्यूं क्यूं आया वाई 2021 कुछ नहीं आया यहां पर यह 2018 लिया है जो बच्चे बता रहे थे इंडेक्सेशन 2021 का एसस्मेंट ही है टेक्स भरोगे उस साल का डेट है यह जिस साल टेक्स दे रहे उस साल का डेट है आप पता हुआ नहीं डावट कोई डावट है तो बताईए चलिए ज़्यादा लेकर नहीं चलूँगा मैं नहीं तो इसके 4-5 केस थे वैसे तो हो जाने चाहिए अभी लेते हैं डावट सबका लेंगे डावट रुक जाईए और आपका एक्जाम थोड़ा डिले है आपका एक्जाम थोड़ा डिले है सेमेस्टर 3 का सेमेस्टर 5 वालों का परसो एक्जाम है मंड़े नी ट्यूजडे से एक्जाम स्टार्ट है उनका सेमेस्टर जो 5 में है और सेमेस्टर 5 का जो क्लास था न एक है क्लास फाइनेंशल मैनेजमेंट जो कि मैं क्लास लेता हूँ बच्चों का वो मैं लिया करता था MWF 730 और आपका लिया करता था TTS 730 तो 30 तारिक को MWF वाला मेरा टाइम खाली होगा हाला कि सेमेस्टर 1 का बन गया उसको मैं कहीं और अड़ेस्ट करूँगा तो MWF वाला एक टाइम खाली होगा तो आपकी क्लास 30 को पेपर है यानि आपकी 3 तारिक से 3 तारिक से आपकी रेगुलर क्लास हो जाएगी सेम टाइम सबसे पहले तो खतब पहले बीच में हो रहा था 10 बजे लो अभी एक दो दिन के क्लास कैंसिल जो हुआ है आपका सिर्फ रीजन बिंग यही था कि उनके कुछ कोश्चन्स कराने थे एक्स्ट्रा एक्जाम और इंटिट towards है कि हमारे एक्स्ट्रा क्लास ले रहा हूँ अभी 30 तक तो फिलाल उनकी क्लास ले रहा हूं क्योंकि जो भी है 30 के बाद फिर सारा स्पोकस्ट की उपर सिफ्ट हो जाएगा आपके जितने भी है पूरा करवाए जाए तो तीन तारिक तक, तीन तारिक से, अब तीन तारिक क्या डे पढ़ रहा है, I don't know, क्या है, सर एक और दो को क्यों नहीं लेंगे, अभी बताते हैं, थार्ज डे है, तीन तारिक, अच्छा मैं नवंबर देख रहा हूँ, दिसमर देखना हुझा, क्या कैलेंडर है, Saturday, ठीक है, बाकी, एक संड़े है कल, आपकी जो, मैंने तीन तारिक इसलिए बोला है, confused बिल्कुल नहीं हो ना, मैं पहले clear कर रहा हूँ, जो बच्चे बाद में वीडियो भी देखेंगे, लाइव क्लास बाद में देखेंगे, देखके समझ जाईएगा, कि आपकी क्लास जो है, Tuesday, Tuesday और Thursday चुटी रहेगी, Tuesday और Thursday, उस दिन आप लोगों को लाइव क्लास ना मिलके, रिकॉर्डिड क्लास मिलने वाला है, मतलब लाइव क्लास की चुटी है, लेखिन चुटी आपको मिलेगी उस दिन, कौनसी क्लास होगी आपकी, कि live class ना होके कौन सी होनी है recorded offline वाले बच्चों को बता दूँगा ये था हमारा live class का सारा schedule तीन class से regular तीन तारिक से regular class same time पे और timing भी मैं बढ़ा दूँगा साड़े साथ को छोड़के साइद मैं साथ से नौ कर दूँ जो कि नौ बजे के बाद बच्चे बोलते हैं उफलाइन वाले लेट हो जाते हैं नौ बजे तक comfort है तो साथ से नौ कर दूँगा और दो-दो-धाइड़ाई घंटे में जल्दी-जल्दी खतम करेंगे जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं उनकी चुट्टी लाइव क्लास की है लेकिन रिकॉर्डिट लेक्चर आपको फोल्डर में अप्डिविट होके मिल जाएगा किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या समझ में आ गया सभी को तो अभी थोड़ी देर मैं जिन बच्चों का कुछ डाउट है थोड़ा वेट करना होगा मैं ओफलाइन वाले बच्चों को थोड़ा सा समझा दू मैं भी आऊंगा दुबारा जिन बच्चों को समझ में आ गया लीव कर सकते हैं जिन बच्चों का स्टिल डाउट है जो हैंड रेस कर रहे थे पांच मिनेट वेट करना पड़ेगा ताकि मैं ओफलाइन वाले बच्चों को सारा शेडियू समझा दू झाले बच्चों को समझा दू झाले बच्चों को बच्चों को समझा दू झाल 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 जो पूछ रहे थे एक बच्चे ने बोला सर मैंने आज जोइन किया है वन्स शिखा कोई दिक्कत नहीं आप सबसे पहले बेसिक टर्म्स करिए उसके बाद टू भी कंटीन्यू करेंगे हम यस खुशी बताईए नहीं नहीं मैंने बोला ना दो दिनों की छुट्टी रह गई कल कौन सी नहीं कल नहीं है अभी TTS चलेगी क्लास दो तारिक तक तीन से रगलर हो जाएगा आज कर दिया हाँ वो ले नहीं पाया आपको कल साम का लग से टाइम दे दूँगा या जितने बच्चों का जो भी डाउट है उसका टाइम मैं 28 तारिक को दूँगा क्योंकि 28 को मैं free होंगा शाम को तो उनको 28 तारिक को मैं पूरा डाउट का टाइम दूँगा शाम को ठीक है ठीक है हां जी दिया बताहिए हां जी बताहिए उसमें इंडेक्सेशन करेंगे और नहीं यह तो बिजनस इंकम है बिजनस इंकम तो परचेज माइनस सेल्स होता है इंडेक्सेशन का तो कोई बात ही नहीं है हां सारे शॉट्टर्म कैपिटल गेन होगे लॉंग टर्म नहीं होगा उसमेंगे यह सवंसी का बताईए यह सवंसी का बताईए अच्छा आई पी इनिवर्सिटी फिफ्ट समेस्टर बताईए आपके अपका एक्जाम कब है अठीक है तो मैं आप सबसे पहले ना बेसिक कॉंसर्ट देखिए इसका और मैं इसका फ्लैन मैं कल आपको ने एक आपके पास और मैं बोल दूगा आपको कर देंगा और वीडियो का लिंक भी आपको देंगा कैसे कैसे प्रिपेर करना है हाँ हाँ तो मैं अभी कल वीडियो बनाओंगा मैं इसके उपर आई पी अनिवर्स्टी का स्लेवस देखके उसके अकॉर्डिंग बता दूगा यह यह तैयारी स्टार्ट कर लें ताकि आपका स्लेवस इतने दिनों में खतम हो जाए अभी भी कोई डिले नहीं है आप दीरे-दीरे करेंगे थोड़ा सा एफट ज्यादा लगाएंगे वीडियो उस तो है रिकॉर्डिड है आप फटा-फट खतम कर सकते हैं चाहें तो टेलीग्राम का है मैं कल शेयर कर दूँ आपको शेयर करवा दूँ आपको ओके बड़ा पॉइंट बता दीजिए कौन सा चुट्टी वाले पॉइंट बताओ शक्षम चुट्टी वाले पॉइंट चुट्टी कहां से हैं किस चुट्टी वाले पॉइंट की बात कर रहे हैं सेलरी में से बात कर रहे हैं किसका लीव एंकेश्मेंट या कोई और आप मुझे वाट्सअप पे करिए वोइस एसमेस अच्छा ट्यूजडे वाला सर्ट ट्यूजडे और थर्स्डे आपकी लाइव क्लास नहीं होगी रिकॉर्डिड क्लासिस होंगी बस मुझे यह बताना था रिकॉर्डिड सेम टाइम पर डल जाएगा आपके फोल्डर में उस दिन मैं यहां पर हूँ नहीं तो मैं कहीं और से रिकॉर्ड करके अप लूट करवा दूँ हूँ चल यह ठीक है अब जिन बच्चों का डाउट है मेरे नंबर पर आप वोई सेसमेस डाल दे क्यूंकि 10 बजे फिर मेरा डाउट सेशन स्टार्ट होने वाला है कॉलेज वाले बच्चों का 10 से 11 डाउट सेशन है रात को तो उनका डाउट लूँगा मैं थोड़ा सा तो आप डाल दे मैं आपका वोई सेसमेस का रिप्लाई जरूर कर दू हूँ चीक है गुड़ नाइट टेक केर